शिक्षार्थियों और दर्शकों नमस्कार। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान की ओर से मैं विवेक सिंह आज आपका इस कार्यक्रम में स्वागत करता हूँ। आज हम उच्चतर माध्यमिक स्तर पर भूगोल विषय के अंतर्गत बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय या बिंदु पर, जो है प्रेशर एंड विंड्स यानी दाब और पवनें। जुलाई में वायुदाब का वितरण उत्तरी और दक्षिणी दोनों ही गोलार्धों में किस प्रकार से है। पुनः मैं इस चित्र की ओर आपका ध्यान आकर्षित करूँगा कि कैसे हमें वायुदाब का जो वितरण है वो थोड़ा सा भिन्न देखने को मिलता है जनवरी से। अगर आप देखें कि उत्तरी गोलार्ध में मुख्यतः तीन केंद्र वायुदाब के बनते हैं, निम्न निम्न वायुदाब के दो, माफ करें, दो है, दो होते हैं निम्न वायुदाब के और एक उच्च वायुदाब का केंद्र होता है, जबकि जो दक्षिणी गोलार्ध है वहाँ पर स्थितियाँ लगभग अपरिवर्तन, अपरिवर्तनित ही रहती हैं। अब इसको इस तरह से देख सकते हैं कि चूँकि जुलाई के महीने के आसपास जो सूर्य है वो थोड़ा सा उत्तरी गोलार्ध की ओर खिसक चुका होता है, उसकी किरणें जो होती हैं वो थोड़ा सा उत्तरी दिशा में ज़्यादा होती है। यही कारण है कि सभी वायुदाब पेटियां जो हैं वो उत्तरी गोलार्ध की ओर थोड़ा सा खिसक जाती हैं। इसके अलावा जो एलिशियन और आइसलैंडिक निम्न वायुदाब के क्षेत्र होते हैं वो लगभग समाप्त हो जाते हैं, जबकि उनके उस स्थान पर स्थलीय क्षेत्र में उच्च वायुदाब के जो क्षेत्र हैं वो नहीं होते, बल्कि वहाँ पर निम्न वायुदाब के क्षेत्रों का विस्तार हो जाता है। इसके साथ ही जो उच्च वायुदाब के क्षेत्र हैं वो अटलांटिक और पैसिफिक ओशन में हमें देखने को मिलते हैं, क्योंकि जो सागर है वो अपेक्षाकृत कम गर्म तब तक होते हैं। इसके साथ ही दक्षिणी गोलार्ध में सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट्स पहले की जैसी बनी रहती है, जबकि सब पोलर लो फॉर्म जो है वो वो भी उत्तर दक्षिणी गोलार्ध में पूर्व के अनुरूप ही समान रहता है। केवल उसका अगर आप देखें तो जो ऑस्ट्रेलिया के आसपास का हिस्सा है वहाँ पर आपको एक अंतर देखने को मिलेगा। तो इस तरह से ये जनवरी और जुलाई में वायुदाब का वितरण है। आइए हम आप बात करते हैं पवनों की। पवनों का जो निर्माण है या उनकी जो उत्पत्ति है वो इस तरह से होती है कि जो वायु है वो वास्तव में एक संतुलन बनाने का प्रयास करती है, और जब भी किन्हीं दो क्षेत्रों में वायुदाब में भिन्नता पाई जाती है तो उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब के क्षेत्रों की ओर वायु का प्रवाह होने लगता है और इस तरह से वहाँ पर हम पवनों की उत्पत्ति हमें देखने को मिलती है।
वास्तव में पवनें मुख्यतः क्षैतिज रूप से चलती हैं, लेकिन कुछ विशेष दशाओं में हमें इनका लंबवत रूप भी देखने को मिलता है, जिन्हें हम कई बार एयर करेंट्स भी कहते हैं। तो इस तरह से चाहे वो पवनें हों, चाहे वो एयर करेंट्स हों, उन दोनों का ही एक निश्चित वितरण या निश्चित जो चक्रण है वो हमें वायुमंडल में देखने को मिलता है। अब हमने शुरू में बात की थी प्रेशर ग्रेडियंट्स की, तो प्रेशर ग्रेडियंट्स और वायु में क्या संबंध है, आप इस चित्र के माध्यम से देख पाएंगे। प्रेशर ग्रेडियंट्स सामान्यतः समान वायुदाब की बहुत सारी समदाब रेखाओं के वितरण के साथ जुड़े हुए हैं। जब ये समदाब रेखाएं पास-पास होती हैं वहाँ पर पवनों का प्रवाह तेज हो जाता है, जबकि जैसे ही समदाब रेखाएं दूर-दूर होती हैं वहाँ पवनों का प्रवाह कम होता है। तो इस तरह से ग्रेडियंट ज़्यादा है तो पवनों की जो गति है वो बढ़ जाती है, जबकि इसके विपरीत स्थित होने पर पवनों का जो पवनों की गति है वो अपेक्षाकृत कम देखने को मिलती है। अब पवनों की गति का हम कोरियोलिस इफेक्ट का क्या प्रभाव पड़ता है? कोरियोलिस इफेक्ट का तात्पर्य है, यानी जिसे कोरियोलिस बल भी कहते हैं, कि जो पवनें, चूँकि पृथ्वी का घूर्णन होता है तो पवनें जब प्रवाहित होती हैं तो वो अपने मूल स्थान से हट जाती हैं। तो अगर इसको इस तरह से देखें कि उत्तरी गोलार्ध में पवनें अपने मूल स्थान से दाईं जब प्रवाहित होती हैं तो दाईं ओर, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर मुड़ जाती हैं। यह कोरियोलिस बल के कारण होता है और इस नियम को हम फेरेल्स लॉ कहते हैं। तो इस तरह से हम देखेंगे, अगर आप व्यापारिक पवनों का प्रवाह देखेंगे जो कोरियोलिस बल के कारण होता है, ये कैसे वो प्रवाहित होते होते दाएं दिशा में उत्तरी गोलार्ध में मुड़ जाती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैसे विभिन्न क्षेत्रों में हमें कोरियोलिस बल के कारण वायुदाब का प्रवाह देखने को मिलता है। जैसे आप देखेंगे इसमें दो रेखाएं आपको देखने को मिलेगी, एक रेखा जो कटी हुई है और एक है, एक है जो पूरी है। सामान्य रूप से पवन को एक सीधी रेखा के रूप में प्रवाहित होना चाहिए जो कि एक कटी हुई रेखा है, लेकिन चूंकि कोरियोलिस बल का प्रभाव है, यानी पृथ्वी के घूर्णन की का असर हमें देखने को मिलता है, तो पवने का जो वास्तविक प्रवाह है वो आप देखेंगे उस जो सीध जो रेखा बिना कटी हुई है वो हो जाती है, यानी पवने उत्तरी गोलार्ध में दाईं ओर और दक्षिणी गोलार्ध में अपनी प्रवाह की दिशा से बाईं ओर मुड़ जाती हैं। अब पवनें कितने प्रकार की हैं? अगर हम मुख्य रूप से पवनों को देखें तो मुख्यतः पवनें तीन प्रकार की हैं। पहला, पहला है प्लेनेटरी विंड, यानी हम जिन्हें परमानेंट विंड्स कहते हैं।
जिन्हें हम एक तरह से अगर आप कहेंगे कि ये वो पवनें हैं जो लगभग एक निश्चित रूप से एक बड़े क्षेत्र में प्रवाहित होती हैं, यानी यानी ग्रही पवनें। दूसरा है पीरियोडिक विंड्स, जो कि मौसमी पवनें होते हैं, मानसून पवन इसका एक उदाहरण है। और तीसरा है लोकल विंड्स यानी स्थानीय पवनें, जो मुख्यतः गर्म और शीत पवनें होती हैं और किसी क्षेत्र विशेष में प्रवाहित होती है। प्लेनेटरी विंड्स से तात्पर्य है कि जब एक विशाल क्षेत्र में एक निश्चित व्यवस्था के तहत पवनों का लंबे समय तक प्रवाह रहता है, वो प्लेनेटरी विंड्स ही कहलाती हैं। मुख्यतः इनका जो प्रवाह है वो स्थलीय भाग से सागर की ओर या सागरी क्षेत्र से पवन की ओर एक बड़े क्षेत्र में हमें देखने को मिलता है। इन्हें हम कई बार अगर हम कुछ विशिष्ट नामों से देखें तो पूर्वी पवनें या ईस्टर्लीज, पछुआ पवनें यानी वेस्टर्लीज और ध्रुवीय पवनें यानी पोलर ईस्टर्लीज के नाम से जानते हैं। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं पूर्वी पवनों की यानी ईस्टर्लीज की। मुख्यतः उपोष्णकटिबंधीय उच्च वायुदाब पेटी से भूमध्यरेखीय निम्न वायुदाब पेटी की ओर हम इनका प्रवाह पाते हैं और इन्हें हम ट्रेड विंड्स के नाम से भी जानते हैं। चूँकि कोरियोलिस बल का प्रभाव होता है, इस वजह से उत्तरी गोलार्ध में अगर आप देखें तो इनकी जो गति है वो मुख्यतः उत्तर पूर्वी दिशा की ओर हो जाती है। उसी तरह दक्षिणी अगर हम गोलार्ध में जाते हैं तो इनकी जो दिशा है वो दक्षिण पूर्व दिशा में हो जाती है। तो इस तरह से उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में हम ध्रुवीय पवनों की दिशा में परिवर्तन हम पाते हैं। इसके बाद बात आती है वेस्टर्लीज और पोलर ईस्टर्लीज की। सामान्यतः इन पवनों का प्रवाह जो है वो ध्रुवों से उपध्रुवी उपोष्णकटिबंधीय उच्च वायुदाब पेटी की ओर रहता है उत्तरी गोलार्ध में। और आप इसको इस तरह से भी देख सकते हैं कि इसका जो सामान्य प्रवाह है वो वो मुख्यतः दक्षिण पश्चिम दिशा की ओर से होता है। इन्हें हम अगर आप देखें तो इन्हें पछुआ पवनों के रूप में भी जाना जाता है। और जैसे मैंने कहा कि ये दोनों ही, ये जो पवनें हैं, हम किसी भी प्रकार की प्लेनेटरी विंड्स की बात करें वो दोनों ही गोलार्धों में समान रूप से प्रवाहित होती है। उनकी दिशा बस कोरियोलिस बल की वजह से परिवर्तित हो जाती है। इसके बाद दूसरी जो अगर पवन है वो है पोलर ईस्टर्लीज यानी जिसे हम ध्रुवीय ध्रुवीय पूर्वी पवन कहते हैं। इसका प्रवाह मुख्य रूप से ध्रुवीय क्षेत्र से उपध्रुवीय उच्च वायुदाब पेटी की ओर होता है। अगर इसकी दिशा की बात करें तो उत्तरी गोलार्ध में इसकी दिशा उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर होती है।
जबकि सदर्न हेमिस्फीयर में हम इसकी जो दिशा है वो दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर हम पाते हैं। तो इस तरह से दोनों ही गोलार्धों में इनकी दिशा में भी परिवर्तन देखने को मिलता है। अब कुछ ये प्रमुख पीरियोडिक विंड्स हैं। मौसमी पवनें जो हम बात करते हैं पहले प्लेनेटरी विंड्स की, अब बात करते हैं पीरियोडिक विंड्स की। मानसून इसका सबसे प्रमुख उदाहरण है। अगर हम भारत के संदर्भ में बात करें और विशेषकर मानसून की समय में, जबकि हम देखते हैं कि कैसे अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से पवनों का प्रवाह स्थलीय भाग की ओर हो रहा होता है और वो उनमें नमी होती है और वो भारत के बड़े क्षेत्र में वर्षा करती हैं। जबकि ठंडियों में ये जो दिशा है ये बदल जाती है और इनका प्रवाह जो होता है वो स्थलीय भाग से यानी उत्तर दिशा से दक्षिण की ओर हो जाता है। ये पवनें अपेक्षाकृत शुष्क होती हैं। केवल इसकी एक शाखा जो कि बंगाल की खाड़ी से गुजरती है वो जलवाष्प को ग्रहण करती है और भारत के पूर्वी तटीय क्षेत्र में वो वर्षा देती है। तो इस तरह से हम पीरियोडिक विंड में मानसूनी पवनों को हम देख सकते हैं। वास्तव में मानसून का अर्थ ही होता है मौसम, यानी एक विशेष मौसम में पवनों की दिशा। जैसे मैंने कहा कि ये पवनें मौसम के अनुरूप यानी गर्मियों में और ठंडियों में इनकी दिशा परिवर्तित होती है। गर्मियों में जहां इनकी दिशा दक्षिण से उत्तर की ओर होती है, वहीं शीत ऋतु में इनकी दिशा उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम हो जाती है। तो इस तरह से ये तो बात थी मानसूनी पवनों की। मानसूनी पवनों के बाद बारी आती है स्थानीय पवनों की। स्थानीय पवनों के अलग-अलग रूप हमें देखने को मिलते हैं। सबसे पहले तो हम बात करते हैं सागरी और सागर और स्थल समीर की। जैसा कि नाम से स्पष्ट है, सामान्यतः हम इसको इस तरह से देख पाते हैं कि दिन में दिन में जबकि जो स्थलीय भाग है वो तेज़ी के साथ गर्म होता है, जबकि जो सागरी भाग है उनका तापमान अभी भी परिवर्तित ज़्यादा नहीं होता। तो इस तरह से स्थलीय भाग में निम्न वायुदाब और सागरी भाग में हमें उच्च वायुदाब देखने को मिलता है और पवनों का जो प्रवाह है वो सागर की से स्थल की ओर हो जाता है। तो इस तरह से ये सागर समीर या सी ब्रीज हमें देखने को मिलती है, जबकि इसके विपरीत रात में जो स्थल है वो फिर से तेज़ी के साथ ठंडा होता है। <coughs> माफ़ करें, तेज़ी के साथ ठंडा होने की वजह से वहाँ पर निम्न वायुदाब का विस्तार होता है, जबकि जो सागर है वो अपेक्षाकृत अभी भी गर्म रहता है और वहाँ पर निम्न वायुदाब की पेटी का निर्माण होता है। तो इस तरह से रात में हमें स्थल समीर का प्रवाह देखने को मिलता है, जो कि स्थल से सागर की ओर होता है।
तो इस तरह से हम एक तरह से ये दैनिक इस तरह की पवनें चलती हैं और हम इस तरह से दैनिक रूप से स्थल और जल समीर का हम प्रवाह देख पाते हैं। ये वास्तव में अगर आप कहें कि एक तरह से इनकी एक निश्चित प्रक्रिया बन जाती है जो प्रतिदिन स्थल और जल समीर के रूप में हमें देखने को मिलती है। दूसरा महत्वपूर्ण जो पीरियोडिक विंड्स हैं वो माउंटेन एंड वैली ब्रिज है, यानी पर्वतीय और घाटी समीर है। अब इसको हम इस रूप से देख सकते हैं कि चूँकि स्थलीय भाग में विभिन्न प्रकार के भूरूपों का वितरण होता है। अब सूर्य की जो सीधी किरणें हैं वो जो उनके पर्वतों के जो ढलवा भाग हैं वहाँ पड़ती हैं और उसे गर्म कर देती है, जबकि जो घाटी के क्षेत्र हैं वहाँ पर अभी भी हमें तापमान ज़्यादा देखने को मिलता है। तो इस तरह से हम यहाँ पर भी आपको दो तरह की पवनें देख, दो तरह की वास्तव में वायुदाब की स्थितियाँ देखने को मिलेगी। एक तरफ ढाल वाले क्षेत्र में आपको निम्न वायुदाब का क्षेत्र मिलेगा, जबकि घाटी के क्षेत्रों में आपको उच्च वायुदाब का क्षेत्र अपेक्षाकृत देखने को मिल सकता है। तो इस तरह से हमें उच्च वायुदाब के क्षेत्र से यानी घाटी से पवनों की पहाड़ी की ओर यानी ढाल वाले क्षेत्र की ओर हमें पवन का प्रवाह देखने को मिलने लगता है। तो इस तरह से हम ये देखते हैं कि कैसे पर्वतीय और घाटी समीर इस क्षेत्र में प्रवाहित होती है। जबकि इसके विपरीत जब सूर्यास्त हो चुका होता है तो विकिरण के कारण जो तलहटी के क्षेत्र हैं यानी जो ढलवा क्षेत्र है वहाँ पर तेज़ी से विकिरण होता है, वो ठंडे हो जाते हैं, जबकि जो घाटी का क्षेत्र है वो भी अपेक्षाकृत अभी भी गर्म होता है। तो इस तरह से अब अब जो उच्च वायुदाब का क्षेत्र है वो निर्मित होता है ढाल वाले भाग में, जबकि निम्न वायुदाब का क्षेत्र है वो घाटी वाले क्षेत्रों में होता है। तो इस तरह से रात में ढाल की ओर से आपको पवनों का प्रवाह घाटी वाले क्षेत्र की ओर देखने को मिलेगा। तो इस तरह से ये पर्वतीय समीर हो जाता है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कैसे माउंटेन ब्रिज और वैली ब्रिज का भी एक तरह से जो दैनिक प्रवाह है वो हमें देखने को मिलता है। और यही कारण है कि शुरू से जब हम बात कर रहे थे कैसे तापमान का जो सीधा असर है वो वायुदाब पर पड़ता है, वायुदाब में भिन्नता तापमान में भिन्नता की वजह से बनती है और इस तरह से पवनों का प्रवाह हमें विभिन्न क्षेत्रों में देखने को मिलता है। अब मौसमी पवनों में हम बात, ये तो बात कर रहे थे पर्वतीय और घाटी समीर की, इसके अलावा गर्म हवाएँ भी चलती हैं जिनको हम लू के नाम से जानते हैं। इसके अलावा फोन और चिनूक ये दो और प्रमुख गर्म पवनें हैं जो कि बड़े क्षेत्र में प्रभावित को प्रभावित करती हैं। भारत के संदर्भ में देखेंगे तो लू का प्रभाव विशेषकर गर्मी के मौसम में हमें देखने को मिलता है, जबकि संपूर्ण उत्तरी भारत, पाकिस्तान का एक बड़ा क्षेत्र लू से प्रभावित होता है, विशेषकर मई और जून के महीने में, और तब तापमान 45 से 50 डिग्री सेल्सियस तक भी पहुँच जाता है। इसके अलावा एक दूसरी गर्म पवन है जिसे हम फोइन कहते हैं। इसका जो प्रवाह है वो मुख्यतः आल्प्स पर्वत में देखने को मिलता है और ये एक तरह से एक तरह से क्षेत्रीय पवन है जो कि आल्प्स के वृक्ष छाया क्षेत्र में हमें प्रवाहित देखने को मिल सकती है। चूँकि यहाँ पर भी तापमान तेज़ी के साथ बढ़ने लगता है और गर्म हवाएँ चलती हैं जो कि फसलों को काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करती हैं और मुख्यतः 15 से 20 डिग्री सेल्सियस तापमान इन पवनों का पाया जाता है। तीसरी जो गर्म हवा है वो चिनूक के नाम से जानी जाती है। ये भी एक क्षेत्रीय गर्म हवा है और जो कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में रॉकी पर्वत माला का जो विस्तार है और अमेरिका के साथ साथ कनाडा में भी वहाँ के जो पूर्वी घाट हैं उन पर इसका विस्तार हमें देखने को मिलता है। चिनूक का वास्तव में अगर हम शाब्दिक अर्थ देखें स्थानीय भाषा में तो इसे हम स्नो ईटर के नाम से जानते हैं, यानी ये बर्फ़ को पिघला देती है और चूँकि इसके प्रवाह के बाद बर्फ़ पिघलती है तो ये क्षेत्र वहाँ पर बर्फ़ से मुक्त हो जाता है और वहाँ पर घास के बड़े मैदानों का विस्तार हमें देखने को मिलता है। इसके साथ ही वहाँ पर रेंचर्स और जो फसलों के लिए यानी और साथ-साथ चारागाह के लिए बहुत उपयोगी हवा होती है। ये तो बात हम कर रहे थे गर्म हवाओं की। गर्म हवा के बाद बारी आती है ठंडी हवा की। ठंडी हवा का एक प्रमुख उदाहरण हम देखते हैं मिस्ट्रल के रूप में, जो कि एक स्थानीय हवा है और अलग-अलग क्षेत्रों में इस तरह की हवाएँ अलग-अलग नामों से जानती है। मिस्ट्रल कोल्ड विंड मुख्यतः आल्प्स पर्वत माला के आसपास के क्षेत्र में पाई जाती है और इसका जो प्रवाह है वो आल्प्स से फ्रांस के साथ ही भूमध्य सागर की रोन घाटी के क्षेत्र में हमें देखने को मिलता है। ये बहुत ही ज़्यादा ठंडी हवा है और ये बड़ी तेज़ी के साथ प्रवाहित होती है और अपने मार्ग में आने वाले क्षेत्रों को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है। यही कारण है कि भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में इसका जो प्रभाव है वो बागानों पर काफ़ी ज़्यादा होता है और यही कारण है कि यहाँ पर हम विभिन्न प्रकार के बागानों या फलों का विस्तार हम पाते हैं। इसके बाद बात आती है वायुराशि की। वायुराशि से तात्पर्य है किसी एक बहुत बड़े क्षेत्र में समान जलवायविक दशाओं या एक तरह से एक जैसी विशेषताओं वाली वायु राशि का। यहाँ पर आप समानता से तात्पर्य है कि वहाँ लगभग एक समान तापमान, एक समान वायुदाब और एक समान नमी पाई जाती है और एक बड़े क्षेत्र में विस्तृत होती है। वायु राशि का विस्तार मुख्यतः स्थल या हम सागरीय क्षेत्र में जाएँ तो या तो स्थलीय क्षेत्र में वायु राशि होगी या जलीय क्षेत्र में वायु राशि होगी और उस क्षेत्र विशेष में वो एक समान विशेषताओं को वो धारण करती है। शुरू में जैसे मैंने अभी जैसे हम बात कर रहे थे तो कैसे वायु राशि का प्रभाव पड़ता है पवनों के प्रवाह में। चूँकि एक बड़े क्षेत्र में एक समान दशाओं वाली वायु पाई जाती है तो इसका प्रभाव आगे चलकर आप देख सकते हैं कि चक्रवातों पर भी पड़ेगा। साथ ही चूँकि दो समान वायु राशियाँ जहाँ पर भी मिलती हैं, इसको हम दो प्रकार की दशाओं से जोड़ सकते हैं। पहला तो है ध्रुवीय, दूसरा है ट्रॉपिकल एयर मासेस। और जहाँ पर ये दोनों वायु राशियाँ मिलती हैं वहाँ पर चक्रवाती दशाओं की उत्पत्ति होती है और विश्व के ये वो क्षेत्र हैं जहाँ पर हम विभिन्न प्रकार के चक्रवातों की उत्पत्ति देखते हैं। तो वायु राशियों के संक्रमण क्षेत्र में चक्रवात उत्पन्न होते हैं। अब ये चक्रवात कैसे हो सकते हैं? ये चक्रवात दो तरह से होते हैं। पहला तो होता है ट्रॉपिकल और दूसरा होता है टेम्परेट। सबसे पहले बात करते हैं आ, आ, कि आखिर चक्रवात क्या है। चक्रवात वास्तव में हम आपने शुरू में एक आइसोबार्स का एक वृत्त देखा होगा कि कैसे आ, एक समान वायुदाब की स्थितियाँ एक आइसोबार में पाई जाती हैं और कैसे वो वृत्तीय रूप से फैले हैं। वास्तव में चक्रवात ऐसे ही बहुत सारे सम वायुदाब रेखाओं का वितरण है, यानी आप देख पाएंगे कि कैसे आ, किसी क्षेत्र विशेष में आ, निम्न वायुदाब से उच्च वायुदाब की ओर या उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर विभिन्न वायुदाब रेखाओं का विस्तार देखने को मिलता है। अब इसके साथ ही आप देख सकते हैं कि कैसे चक्रवात में आ, पवनों का प्रभाव होता है। इसमें आप देख सकते हैं कैसे साइक्लोन और एंटी साइक्लोन का एक की एक निश्चित व्यवस्था पाई जाती है। साइक्लोन में जहां हवा आ, बाहर से अंदर की ओर आ रही हो, आ रही होती है, वही एंटी साइक्लोन में अंदर से बाहर की ओर हवा का प्रसार हो रहा होता है। और लगभग उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में इनकी जो गतियाँ हैं उनमें थोड़ा सा परिवर्तन हमें देखने को मिलता है। टेम्परेट साइक्लोन का विस्तार मुख्यतः मिड लैटिट्यूड में यानी 35 से 65 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों में पाया जाता है और यहाँ पर इसकी जो थिकनेस है वो लगभग 9 से 11 किलोमीटर के बीच होती है। इस चित्र में आप देख सकते हैं कि वो क्षेत्र हैं जहाँ पर मुख्यतः इन साइक्लोन का या इन चक्रवातों का वितरण हमें देखने को मिलता है। इसके बाद बात आती है ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की। ट्रॉपिकल साइक्लोन मुख्यतः ट्रेड विंड या व्यापारिक पवनों के सहारे निर्मित होते हैं और इनका निर्माण I T C Z की जब हम बात कर रहे थे वहाँ पर होता है। मुख्यतः Mexico, south western and north Pacific Ocean, north Indian Ocean और साउथ पैसिफिक ओशन में हम इसका विस्तार पाते हैं। तो इस तरह से ये बात थी टेम्परेट और ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की। इस कार्यक्रम में हमने मुख्यतः वायुदाब का अर्थ, उसका मेजरमेंट कैसे होता है, वायुदाब का वितरण किन प्रतिरूपों के रूप में है, कौन से कारक प्रभावित करते हैं, साथ ही कैसे प्रेशर ग्रेडियंट्स का वायु की गति पर प्रभाव पड़ता है और विभिन्न प्रकार की पवनें और चक्रवात कैसे निर्मित होते हैं, इन सब के बारे में हमने विस्तार से जाना। आ, मैं आशा करता हूं कि आज की इस चर्चा में आपको ज्ञानवर्धक और लाभदायक जानकारियां मिली होंगी। ऐसी जानकारियों के साथ हम फिर से आपके साथ जुड़ेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।